Hello Dosto Kya Halchal. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप शॉपी से प्रोडक्ट को कैसे रिटर्न कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको पिकअप जनरेट करना सिखाऊंगा, क्योंकि मैंने जो लास्ट वीडियो बनाई थी शॉपी के बारे में, मेरे उस केस में प्रोडक्ट का पिकअप नहीं हुआ था और मुझे रिफंड मिल गया था। लेकिन हाल ही में मैक्सिमम अकाउंट पे अब पिकअप हो रहा है, तो लोगों ने पूछा कि न्यू प्रोसेस बताइए कि हम शॉपी से पिकअप कैसे करा सकते हैं। तो वीडियो को आप पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपको पूरा प्रोसेस देखने को मिलेगा। तो बिना किसी बकबक के चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों आइटम को रिटर्न करने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाना चाहता हूं। तो मैं अपना शॉपी अकाउंट ओपन कर लिया हूं। यहाँ पर मैं चला जाता हूं परचेस हिस्ट्री पे, उसके बाद मैं चला जाता हूं रिटर्न और रिफंड वाले सेक्शन पे। तो आप देख सकते हैं फोर्टी नाइन रुपीज़ का एक आइटम है जिसका रिटर्न और रिफंड जो है कंप्लीटेड दिखा रहा है। तो इस आइटम में मुझे प्रॉब्लम ये आई थी कि डिफेक्टिव था, तो मैंने इसको रिटर्न के लिए भेजा था उन्नीस तारीख को। उसके बाद इसका पिकअप हुआ था बीस तारीख को और जो रिफंड आया था इक्कीस तारीख को आया था, इक्कीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को। तो आप समझ सकते हैं कि टोटल तीन दिन का टाइम लगा था और चीज़ें बहुत फास्ट हो गई थी। प्रूफ के तौर पर आप यूपीआई का स्क्रीनशॉट देख सकते हैं और ये आइटम सीओडी पे था। तो आपने सारी चीज़ें देख ली। अब आइटम को कैसे रिटर्न करना है, कैसे पिकअप जनरेट करना है, वो मैं आपको दिखा देता हूं। तो मैं यहाँ पास अपनी एक मेन आईडी है उसे ओपन कर लेता हूं। इसमें मेरा एक आइटम है कुर्ता गो सिरकी की तरफ से। इस पे प्रॉब्लम ये आई थी कि साइज इशू था, ना तो शॉपी पे एक्सचेंज का ऑप्शन अवेलेबल है ना ही रिप्लेसमेंट का। तो हम इस आइटम को चूज कर लेते हैं। उसके बाद हम इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे ये बड़े विंडो पे ओपन हो जाएगा। आइटम सीओडी पे था, अगर आपका आइटम भी सीओडी पे है तो आपको आई बटन पे एक वीडियो मिल जाएगी, उसे आप मस्ट देखिए, क्योंकि उस पर मैंने कुछ सेटिंग्स बता रखी है जिसे फॉलो करना बहुत ही जरूरी है, तभी आपका रिफंड आएगा। अब गाइस आपको रिटर्न और रिफंड वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको सबसे पहले रीजन सेलेक्ट कर लेना है। आपके सामने कई सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, जो भी आपको प्रॉब्लम हो जेन्युइन आप चूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको फोटो यहाँ पास अपलोड करना है। फोटो में आपको एक्चुअल में प्रॉब्लम दिखाना है कि आपको किस आइटम पे प्रॉब्लम आई है, पर्टिकुलरली आपको दिखाना है। तो अब गाइस आपको डिस्क्रिप्शन में कुछ लिखना है, ये कंपलसरी है। आपको लिखना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। आपको जो भी प्रॉब्लम आई है आप हिंदी से अपनी भाषा पे लिख सकते हैं। उसके बाद सोल्यूशन पे आप देख सकते हैं रिटर्न और रिफंड है। रिफंड अमाउंट भी आप देख सकते हैं नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, क्योंकि आइटम का इतना ही प्राइस था। अब आपको शिपिंग ऑप्शन पे क्लिक करना है और सेलेक्ट शिपिंग ऑप्शन पे चले जाना है और सिंपली आपको पिकअप सेलेक्ट कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं पिकअप बिल्कुल फ्री है और पिकअप का जो कुरियर कंपनी है इकॉम एक्सप्रेस है। तो हम इसे चेंज करेंगे, आपको भी चेंज करना है। तो इसे आपको सिंपली डिलीवरी पे कर देना है। एक्चुअल में डिलीवरी जो है बहुत ही फास्ट है और इसका पिकअप भी जल्दी होता है और डिलीवरी से अगर आपका पिकअप होगा तो रिफंड भी आपको सेम डेट पे ही आ जाएगा। अब आपको टाइम सेलेक्ट कर लेना है कि आप किस डेट पे पिकअप करवाना चाहते हैं। तो पिकअप टाइम वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। अभी मैं ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को ही करवाना चाहता हूं। मैं बाईस तारीख को रिक्वेस्ट भेज रहा हूं और मुझे जल्दी रिफंड चाहिए।
तो मैं ट्वेंटी थर्ड दिसंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद कंफर्म कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको एड्रेस सेलेक्ट कर लेना है पिकअप का। उसके बाद आपको ईमेल एड्रेस डाल देना है। इतनी सारी चीजें आपको डाल देनी है, सारी चीजें आपको देख लेनी है एक बार। उसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, आपसे कंफर्मेशन पूछेगा, आप इसे कंफर्म कर दीजिए और आपकी जो रिक्वेस्ट है पेंडिंग मोड पे चली जाएगी। शॉपी की टीम इसे रिव्यू करेगी और मैं आपको बता देता हूँ एक से दो घंटे के बाद आपको पिकअप का टाइम मिल जाएगा। और अगले ही दिन, मतलब अगर आपने रिक्वेस्ट किया है बाईस तारीख को, तो मान के चलिए तेईस तारीख को ही कुरियर कंपनी आएगी आपके घर पे और आपसे आइटम लेगी और उसके बाद इसका पिकअप होगा और रात को ही आपको रिफंड मिल जाएगा। रिफंड आप जिस भी मेथड पे चूज करेंगे वहां आपको मिल जाएगा। मैंने प्रूफ के तौर पे भी आपको सारी चीज़ें पहले ही दिखा दी। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो इसे लाइक जरूर करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अस्सलाम बीस्ता।